ये बेसर्म सरकार है, नितीज कुमार हत्यार हो गए नाइक जाच यदि सरकार को हिम्मत है तो पटना हाइज कोट के उच्ण आलेक के सिटिंग जण से जाच करा ले दूद का दूद का दूद का दूद और पानी का पानी हो जाएगा वो असपस जलगता है कि वो किसी पार्टी से प्रेरित होकर और सरकार के पक्ष में काम करें, उनको निस्पक्ष राना चाहिए नितिश कुमार जी बाहर में निकल कर ये कर रहे हैं कि एक साजिस के तहत किया गया तो परमान तो दो, सोय भी सरकार है और जबाब विरोधी देगा, क्यों नहीं करते हो, बिहार की पुलीस इतनी निकम्मी बना दिया, नितिश कुमार जी ने राजत को सब बिहार की जनता जानती है, और अमेज साजी ने दंगाई को ठीक करने का कहा है, किसी पॉलिटिकल वर्कर को नहीं कहा है, दंगाई को ठीक नहीं कर सकते हो, सिधा नहीं कर सकते हो, तो सत्ता से बाहर जाओ पूरी तरह और लगतांत्रिक है जिस तरह का रवया विधान सभा में विधान सभा अध्यक्ष के द्वारा किया जा रहा है वो असपस जलगता है कि वो किसी पार्टी से प्रेरित होकर और सरकार के पक्ष में काम करें उनको निश्पक्ष राना चाहिए और जनता की अवाज हम बनेंगे तो हम सदन में क्यों आएं विरोधी धल के लोग जवाब चाती है सरकार से नितीश कुमार जी बाहर में निकल कर यह कर रहे हैं कि एक साजिस के तहत किया गया तो प्रमान तो दो सोय भी सरकार है और जवाब विरोधी देगा यह बेसर्म सरकार है नितीश कुमार हत्यार हो गए नितीश कुमार जी को यह जवाब देना पड़ेगा कि गुलसन कुस्वहा की हत्या जो दिहार सिरिप में हुई और राजा साहनी की हत्या जो सासाराम में हुई इसका हत्या का जुर्म नितीश कुमार की सरकार पे चलना चाहिए यह मैं मांग करता हूँ देखिए नाइक जाच यदि सरकार को हिम्मत है तो पटना हाई कोट के उच्छी नियाले के सिटिंग जस से जाच करा ले दूद का दूद का दूद और पानी का पानी हो जाएगा आपको जब तक केंद्रिय बल नहीं मिला सांती हुई क्या क्यों नहीं करते हो बिहार की पुलीस इतनी निकम्मी बना दिया नितीश कुमार जी ने राजत को सब बिहार की जनता जानती है और अमिज साजी ने दंगाई को ठीक करने का कहा है किसी पॉलिटिकल वरकर को नहीं कहा है दंगाई को ठीक नहीं कर सकते हो सीधा नहीं कर सकते हो तो सत्ता से बाहर जाओ जनता इसका इंतिजार कर रही है करवाई कम और हंगमे ज्यादा चलमाय यह को जवाब देना इस कुमार जी की सरकार को जवाब देना चाहिए कि ईसम्दा की आकाँचाहओं को पूरा कब्दक करेंगे इनको शर्म नहीं आती हैं बुजुर्ग हो गया हैं बुरे हो